हमें व हमारी पूरी है चाल-बैत करती हूं कितने व्यस्ता रहते हुए नहीं और इस शुरी दुन करते हैं और इस पुरे सेमिनार के सफलता के लिए उनकी आराधना के लिए में आमंतित कर रहे हूं हमारे संगीत विभाग की परफसर हैं दॉक्टर मधुशर्मा मधुशर्मा से मिरादी वेदन सरस्वती अराधन धन्यवाद मैं अस्त्रा प्रिता या वीना वर्दंद मंधित पराः या श्वेत पत्मात नाम्ने या ब्रह्मात्युत शंपराप्रभित वे देवाई सदा वंधिता सामां पातु धरस्वती भगवती निशेश जाध्या पहाः शुक्लाम ब्रह्म विचार सार परमां आत्याम जगत्या पिनिं वीना पुस्तक धारिनिं अभयादां जार्यांध कारा पहाः श्तेस्पार्टि कमालिकां विदततीम पत्मास्तने संस्कितां वंधितां परमेश्वरी भगवती निशेश प्रुटित्रदां चारदां व्यक्लाम घृर्गा खिर थिए और इन के बेडियर श्तेनित कार्वती लेने के पाद हम इस यग्गी को अरंपरते हैं जो वास्ता में साथ दिवसीये हैं 14 सेप्टमबर हिंदी दिवस के दिन उत्सव का फून आगुती होगी और वो भी हिंदी कावय पार्थ के साथ आज का हमारा विशे है हिंदी भाषा एवन साहित्य की दशा दिशा एवन स्तर जिसमें इस तीनों प्रशन आपको बहुत अच्छी तरह से दिखाई दे रहे होंगे हिंदी भाषा एवन साहित्य की क्या दशा है दूसरा प्रशन क्या दिशा है और तीसरा कि स्तर क्या है यह कई सारे प्रश्न हैं जो हमारे सामने उभर कर आते हैं और हिंदी के व्यक्तित्र को लेकर हमें चिन्दित करते हैं। किस परकार के भावों का प्रस्तुती कर्ण हो रहा है, किस परकार के विचारों की अभिव्यक्ति हिंदी के माध्यम से हो रही है, ये एक विचार ये विशह है। कि यह कौन से तर्त्व हैं, वे कौन से बिंदू हैं, वो कौन सी बाते हैं, जो हिंदी के व्यक्तिकों को परिभ्हाशित करते हैं. ऐसी ही सब बातन को समझने के लिए हमने यह विचार गोस्ची आयोगित की हैं संसार की विविधभार्शाइं सभी अधितर परिभाशित हैं। उसी करे हम हिंडी को भी परिभाशित करना चाहते हैं। और हिंडी का व्यक्तित्तुर भृष्चित करना चाहते हैं। अंग्रेजी का अपना व्यक्तित वह है। उसकी freedom से, power से, business trade से, चर्च के प्रतिवी ग्रोह से, पारिबारिक संबंधों में अनास्था से, और जो मुल्यों में अनास्था है उससे और सिर्फ अपने लिए जीनाव से. तो ऐसा हिंदी का भी एक व्यक्तित उबर एक तम दिखाई देना जाहें. संस्क्रिट का अपना एक व्यक्तित उथा, हम संता, योग और वंतल की सारी उसके पिस्पूमी में हूं देखते हैं, लेकिन हिंदी एक समय था जब हिंदी पुर्षात की भाषा, साकारात्मक्ता की भाषा, उद्यम की भाषा, संस्कृति की भाषा, और सबसे बढ़ी बार उ प्रेम की भाषा, रास की भाषा, अध्यात्म की भाषा, लेकिन अधुरा सा द्रिस्टी में परिवर्तन हुआ था, और उसके बाद हम अन्मान नहीं लगा सकते, मैं एक्रिशन गुट्ची के शब्दों में कहना चाहूंगी हम क्या थे, क्या हो गए और क्या होंगे, इस ब उस दिशा को निर्धारिक करना हम सब हिंदी या शिक्षक बर्द या में कहन पूरे समाज के लिए आवश्यक है, तो इसी चिंता के साथ, इन्हीं विचारों के साथ और इसी उत्सव के साथ, सिर्फ चिंता नहीं इसमें उत्सव भी है, लेकिन विचार होते रहने चाहिए विचारों से हमारे जो परश्न होते हैं, उनमें उल्जन स्वाक्त होती है, हमारी जो बाते हैं, उनमें स्वस्थ आती है, हमें स्वस्थ मार्ग दिखाई देता है, तो वो मार्ग जो है, वो एक अच्छा दिशा मिर्देशक की दिखा सकता है, तो आज ऐसे दिशा मिर्दे प्रोफेसर डॉक्टर जिलिश्वरमिश बहुत व्याख्यान आपने उनके सुने होंगे विरंतर हो पत्र पत्रिकाओं में लेठन करते हैं और मनो विज्ञान के शीर्शर्थ विद्वान हैं, हिंदी साहिते के शीर्शर्थ हस्ताक्षर हैं, समाज, शिक्षा, संस्रिती, भा आशा, साहिते एवं भारते दर्शन से जुले प्रशनों पर आप नियमित रूप से सामसाइक विशों पर अपने उतेज़क विचाद प्रस्दूर करते हैं, अपने पांच दर्शकों के स्यक्षिक और एकादमिक जीवन में गोरभभूर, इलाहबाद, भूपाल और दिली विशेव द्यालय में का ध्यापन के बाद आप महात्मा, गांधी, अंतर रास्टे, हिंदी विशेव द्यालय वर्धा, महारास्ट्रा ने दो हजार चोर्दा से दो हजार उन्मीस तर खुल्पती पतपर रहे और अपने मोलिक लेखन के साथ अनुआद और संपादन के कारि आपने यात्राइन की है, अनेक विशेव द्यालयों और संस्थाओं में फैलो रहे हैं, अनेक संस्थाओं और देश-विदेश से आपको सम्मान और विदूशनों से अन्वनुक्रित किया गया है, तो ऐसे विद्वान वक्ता, ऐसे शिक्षावेद और अन्भवी विद्व संस्था के लिए इनी मुल्यों के साथ स्थाफित किया गया था, आज हम उने भी इस का रेकरम के माधन से इनके मुल्यों को याद करते हुए इसका रेकरम का आरंब कर रहे हैं, तो आशिवाल से इस संस्था जो है पुरे हर्याला की स्रिस्ट संस्थाओं में गिनी जाती है और बहुत ही मुधन्य सहितेकारों और शिक्ष्टों ने इस विभार की सेवा के हैं, उन सब के आशिवाद से आज हम ये व्याख्यान माला शुरू कर रहे हैं, और मैं आज के वक्ता हमारे प्रफेसर गिरिश्वर मिशल जी, जो सच्वी बहुती सहेच, सर्ल और अनभवी व्यक्ति होते हुए भी उनकी जो विनमबरता है, वो बहुती दिल को चूने वाली है, और आशित ओर जी कहा करते हैं, कि व्यक्ति विद्वान जितना हो, ज्यानी जितना हो, लेकिन अगर विनमबर नहीं है, सर्ल नहीं है, उसकी विद्वता काम ने लागए, तो उनकी इस वक्तव्य के लिए कामंत्रित है, ओम सहनाववतो, सहनव भुनतो, सहाविर्यं करवावः, ते जस्विनावधीतमस्तो, मावध्वशावः, ओम शान्ति, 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 सनातन धर्म मावध्याले द्वारा आयोजित, इस नहीं विदा के मंच पर हम सब जोड़ रहे हैं, वो एक अद्वारे का समय है, और मैं आप सब का इस अद्वुत समय में परदे से स्वागत कहता है, नंदन कहता है, जिस लगन के साथ अकार्मिक कर्म में संगलगन हैं, और एक प्रकार की बौधिक चेतना को विक्सित करने के लिए, और वह भी भारत केंदृत जो ज्यान की परंपरा है, उसका संबाद आज के समय से स्थापित करने के लिए, जो कारे कर रहे हैं, मैं उनको साधुआद देता हूँ, और मंगल कामना करता हूँ, कि इस यग्य का सुफल मिले, और लोगों की दृष्टी परिवर्धित हो, परिश्कृत हो, आज के इस आयोजन के सुत्रधार के रूप में कई मित्र हमारे यहां उपस्तित हैं, और मैं आदरणिया डाक्टर विजया शर्मा को साधुवाद देता हूँ, कि उन्होंने इस आयोजन का भार उठाया है, आज की चर्चा का विशय रखा गया है, इंधि भाशा एवं सहित्य की दशा, दिशा एवं स्तर, मित्रौं, मैं आरंभ में ही यहां बता देना चाहता हूँ, कि मैं हिंदी का पाथक हूँ, विद्यार्थी हूँ, विशशग नहीं हूँ, न भाशावई ग्यानिक हूँ और यह सही है कि हिंदी के अभ्यास से, उसके साहित्य के निकट रहने से और हिंदी की गतिविदी से जुड़े रहने से पुड़ा बहुत परिचय है ज्ञान है और उसके आधार पर मैं कुछ बातें आपके संबुक रखना चाहूँगा हिंदी भाशा के रूप में हमारे बीच लगभग 1200 वर्षों से विद्यमान है मुझे याद आता है बारमी, तेरमी, शताबदी में अमीर खुसरों का नाम जो भारत के नहीं थे बाहर से भारत में आये थे और उन्होंने एक हिंदी की शुरुवात की और हिंदी का जो प्रिवग हो रहा था उसका बड़ा सुनदर परिचे भिहना ने विया फार्सी में उनका एक बड़ा मत्वपूर्ण का व्यात्मत विचार है जिसको प्रस्तुत करके मैं अपनी बात सुदू करूँ का वो फार्सी में कुछ यूं कहते हैं चुमन तूती ए हिंदम अर रास्त पूरसी जेमन हिंदवी की पूर्स तो नग्ज गोयम तो इसका अर्थ कुछ इस प्रकार है मैं हिंदुस्तान की तूती हूँ अगर तुम कुछ पूछना चाहते तो हिंदी में पूछो मैं तुम्हें अनुपम बातें बता सकूँगा मित्रों यह बात अमिर खुसरों ने कही थी और उनकी बहुत सारी कविताएं हम सब लोग पढ़ते रहते हैं अब उनकी कविता अगर आप देखिये तो आपको आज की हिंदी का भी स्पंदर उसमें दीखता है वह हिंदी प्रयोग की भाषा थी और उसका जो भाषिक इतिहास है जैसा कि हम सब परिचित हैं जानते हैं कि किस प्रकार संस्कृत से अपब्रण्ष की याद्रा होती है और फिर उसके बाद परिवर्तन भाषिक नाना प्रकार के होते हैं और तमान तरह की भोलियां और भाषाएं पिक्सित होती हैं आज हम जिसे हिंदी कहते हैं जिस भाषा में हम बातचीत कर रहे हैं जिसे त्षित रूप से कोई कहना चाहें तो उसे खड़ी बोली का नाम दे सकता है इस भाषा का स्थान निर्धारित करना बड़ा कठिन है क्योंकि यह पूरे भारत के बहुत बड़े भाग में प्राय इसे मध्यदेश कहा जाता है वहां पर प्रुप्त होती हैं और आज हम देखते हैं कि बहुत सारे प्रदेश हैं तुमाचल है, हर्याना है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है आधी-ाधी में हिंदी का प्रियोग प्रचुर मात्रा में होता है लोग कि मात्र भाषा हिंदी है इसके अलावे बहुत सारे छेतर हैं, जहां पर आप का विद्याले है वो भी, और इसके अलावे, और बहुत सारे छेतर हैं, जहां पर हिंदी का फ्रेवर्ण धरलने से होता है, विधिवत होता है हम सब जानते हैं कि बीजाप और गुलकुंडा में धख्षिनी के रूप में भी हिंदी वहाँ पर अस्तुत थी और उसकी उपलब्दी हमारे पास है और यह हिंदी एक बड़े विशाल भूख्षेत्र में व्याप्त है और भारत वर्ष के अगर पुरी जनसंख्या का हिसाब लगाएं तो आधी से अधिक जनसंख्या इसमें बोलती है पढ़ती है समझती है और यदि थोड़ा और विस्तार में जायें तो पाएंगे कि इसको समझने वालती संख्या और भी अधिक है फारत के अनिक खेत्रों में आज संचार माध्यमों के द्वारा हिंदी पहुंची हुई है फिल्मों के द्वारा पहुंची हुई है हिंदी की गजलों को सुन करके भी बहुत सारे लोग आकर्शित होते हैं तो जो मीडिया कहलाता है उसके माध्यम से हिंदी का प्रचार प्रसाथ बहुत है मैं यह अभी ध्यान दिलाना चाहूँगा कि हिंदी भारत के बाहर भी गई जो धिर्मिटिया कहलाते हैं तो वो कभी आज से 1500 वरश पहले भारत से शर्थबंदी प्रथाड़े अंतरगर्द मजदूर के रूप में मारिशेस में गयाना में अजब दीम में लगों के द्वारा smokes और अभी भी भिन भिन रूपों में और भिन भिन प्रकार की हिंदी वहां पर बिक्सित होती रही है। उसकी अपनी अपनी कठिनाईयां भी हैं और हिंदी का साहिती भी वहां पर है। अभी मन्यू अनत जिनका नाम और लाल पसीना जिनका उपन्यास महरिशस के लेखक हैं ब लेकिन प्रवासी जो भारत के लोग बाहर चले गए और वहां उन्होंने हिंदी की जियुती जलाए रखी और उनके साथ नामचरित मानस भी गया हिंदी की तमाम सारी पोथिया भी नहीं और उनके जीवन में जो सांस्कृतिक तत्व था वह हिंदी के माध्यम से गया है यहां पर ध्यानी लाना आवश्यक है कि हिंदी मेरी द्रिष्ट में एक परिवार का नाम है मुझे लगता है कि यहां बात हमारे मन में स्पष्ट होनी चाहिए अगर हिंदी में से आप तुलसी दास को निकाल दे, सुर्दास को निकाल दे, मीरा भाही को निकाल दे, रहीम को निकाल दे, रस खान को निकाल दे, तो क्या रस बचेगा? इतनी बड़ी संपदा हमारे पास है और इन सब को आप देखिए तो इनका रस ग्रहन करके चाहे आप उसे ब्रज कहिए, भुस्पुरी कहिए, मैथली कहिए, गद्वान जो भाशा विद हैं, अश्टोष जी जैसे लोग, वो खोज कर बताएंगे कि लगवा 40-50 तरह की हिंद राजस्थान में, पहाड के ख्षेतर में, मालवा में, आप उसकी निमाड के ख्षेतर में, हरियाना में, नाना प्रकार की हिंदी प्रवाहित हो रही है, मैं इसका उलेखिसले कर रहा हूं, कि एक बड़ी भारी दृष्टी जो राजनयति की सुख प्राप्त करने के लिए विक्सित हुई है, वह इन सारे भाषाओं को तहस नहस करके, और हिंदी की इन बोलियों को, भाषाओं को, लोक भाषाओं को, और हिंदी को आपस में, लड़ने के लिए भी एक उपाय बना रही है, और एक विचित्र सिस्थिती है, जहां पर हमारे सम्मिदान में, एक आठ पर हिंदी का जो स्थान है, और हिंदी का जो हुर्दय है, उसमें मैं नहीं समस्ता कि कभी तुलसी दास, सुर्दास, मीराबाई, इनका स्थान कोई और ले सकेगा, यह बड़ी महत्यपूरूव बात है, जो हमें ध्यान में रखनी होगी, कौन कभीर दास को भुला सकता है, जो बड़े सपष्ट रूप में हमारे सामने संबाद करते हैं, समाज के साथ, इश्वर के साथ, जीवन के भोल्यों को खटखटाते हैं, टकराते हैं अपने समय की, जो तमाम सारी विसंगतियां हैं, और में मार्ग भूगने के कुशिश क करते हैं, हिंदी की यह बड़ी अपार संपदा है, जिसका रस पान कोई कितना भी करे वह रस समाप्त होने वाला नहीं है, तो हिंदी एक बड़ी विस्तृत परंपरा का संबहन करते हुए आगे बढ़ती है, एक बात यह ध्यान में रखनी आवश्यक है, यह भी है कि यह हिंदी आज जिस स्वतंतर भारत का हम गुरदान करते हैं और अचहत तर्मा स्वतंतरता दिवस का ध्यान रख करके हम स्वतंतरता का एक मिशेष प्रकार का उत्सव मना रहे हैं, उस स्वतंतरता के लिए जो संग्राम हुआ था, जो आंदोलन हुआ था, उसमें हिं पून भूमिका रही है, और यह बहुत उलेखनी है कि हिंदी के बाहर के लोगों ने, हिंदी तर छेत्र के लोगों ने हिंदी में बड़ी रुचिली, बंगाल के बहुत सारे नाम आते हैं, आप सब परचित होंगे, राजय रामोहन राय है, शादा चरण मित्र हैं, तमाम लोगों ने हिंदी को आधे बढ़ाने में भल पूर्बख सब के सामने यह रखा, और हिंदी के बहुत सारे आरंब कैदा अखबार छपे, वो कलकत्ता में ही छपे, और हिंदी का एक ऐसा स्वरूप बना, जिसे कई नामों से पुकारा जाता है, वस्तुता जो हिंदवी और उसके तमाम सारे रूप हैं, जो नाम हैं, उनका अपना इतिहास है, लेकिन एक और नाम जो चला हुआ था हिंदुस्तानी, जो पूरे हिंदुस्तान को, पूरे भारत देश को व्याप्त करके ऐसी भाषा जो नाना प्रकार की भाषाओं के शब्दों से बनती है, जहां उर पूर्दु के भी शब्द हैं, अर्भी के भी शब्द हैं, फार्सी के भी शब्द हैं, संस्कृत के भी शब्द हैं, तो हिंदी की एक बड़ी लचीली वृत्त है, कि वह भिन भिन भाषाओं के शब्दों को भ्रहन करती है, और हिंदी देश या हिंदी प्रदेश जिनको की उताब के जो इसके सीमा है उसके आस पास आपका और खेल का गढ़ कि फिक फिन आता है और उंड़ों ग्रहां करने लिए इन्धी टत्पर रही है मैं कह रहा था कि स्वतंतरता संग्राम में हिंदी की बड़ी भूमिका थी, चाहे वो आजाद हिंदु फोज की बात हो, मारे देताजी सुभाष्चनर बोस का संबोधन, उनकी बातचीत, समाज से उनका संबंद, आप सभी नेताओं को पाएंगे कि वो हिंदी का उपलोग कर रहे हैं, बापु ने लिखा है कि भारत के तमाम ख्षेत्रों में वह गए और तमाम भाषाओं को ना जानते हुए भी हिंदी जानने से उनका काम चल गया संपर्क करने का, और बड़े स्पर्ष्ट शब्दों में वापु ने बार-बार इंगित किया है कि सो भाषा के बिना स्वराज जो है, वह विचार अपने आप में अधूरा है। और इस बात पर वह निरंतर बल देते रहे कि अपनी भाषा का उपियोग होना चाहिए। आत्मकथा में वह उल्यक करते हैं कि किस प्रकार बहुत सारा समय नष्ट हो जाता है एक विदेशी भाषा के माध्यम से अध्यान को करने में। और इस बात को उन्होंने प्रकाषे हिंदी भुश्विद्याले में उन्होंने अपना ब्याक्षान दिया था। निस्टो सोलह में तो वहां भी यह बात ब्याक्त की थे। तमाम सारे सोतंतरता संग्राम के नेताओं ने इस बात का बड़ा स्पष्ट संकेत दिया है कि हिंदी वह भाषा है जो भारत की राष्टर भाषा का स्थान ले सकती है। और उसका आधार यह है कि बहुत बड़े धूर छेत्र में इसका उप्योग होता है और मज़ेदार बात यह भी है कि हिंदी का प्रयोग का विस्तार साधु संतु के द्वारा हुआ है। जो कि देश के भिंद भिंद छेत्रों में जा रहे थे, आ रहे थे। बहुत सारे लोगों ने युगदान किया है। चुकि अभी कामकाज अंगरेजी में चल रहा है, तो 15 साल और दे देते हैं और उस बीच में कामधाम करने का सारा शब्दावली का और पत्रादी, फाइलादी कैसे चलेगी, इन सब की विवस्ता हो जाएगी और हिंदी पूरी तरह से राजभाशा हो जाएगी। अब इस देवस्ता का लाभ या दोहन करते हुए, भीरे भीरे यह बात बनी, भाई जब तक सभी समत नहीं होते हैं, तब तक हिंदी चलती रहें, अब अंग्रेजी चलती रहें और अंग्रेजी जो है, वह पस्तुतह कामकाज की, ज्यान विज्यान की, राजकाज की भाशा बन गई, नियाय की भाषा बन गई और छेत्र में अंग्रेजी जो है वह प्रचलित को नहीं होगा कि अंग्रेजी को स्थापित करने का उपक्रम एक उपनिवेश में राज्य में वर्चस्व बनाए रखने हैं और यहां के जो लोग हैं उनको पराजित बने रहने की जो मनोवृत्ति है जो भावना है उस बात को निरंतर उनको बताते रहें इसके लिए इसको स्थापित किया गया हम सब मैकाले का नाम जानते हैं शिच्छा के बारे में चर्चा को जानते हैं और गांधी जी का वजो पिसिद्ध सुत्र वाक्या है कि भीया जो भारत की शिच्छा का एक वरिक्ष था अमरतमय वरिक्ष था उसको उखार दिया और दूसरा वरिक्ष यहां पर रोप दिया गया उसकी खेती की गई और पूरी हमारी ज्यान परमपरा निरस्त कर दी गई और ग्यान के जो विभिन छेत्र थे उसमें हमारी जितनी उपलब्धियां थी उन सबको एक हाशिय पर ले जाकर करके रख दिया गया अंग्रेजों ने रूचि ली है बहुत सारे प्रकाषन भी उन्होंने किये लेकिन अंतता जो मनोवृत्त थी जिसको की उन्होंने भारतियों के मन में स्थापित किया वह यही था कि सारा कार्य और ज्यानिक है पारलोकिक है आधुनिक नहीं है जीवन के रिए उपयोगी न के आधार पर शिचा के माध्यं के रूप में भारति भाषा का स्थान दोयम हो गया और अंग्रेजी ही ज्यान की भाषा बन गई शासन की भाषा बन गई नियाय की बाषा बन गई हर छेत्र में हम अंग्रेजी का यूग करने लगे उसका अभ्यास हो गया और वही हमारे लिए प्रामाडिक बन गई इतनी प्रामाडिक बन गई कि आज भी मूल रूप में जो काज़ात हैं उनको हम अग्रेजी में ही देखना पसंद करते हैं यहां अभ्यास का परिणाम है कई मैंने पढ़ा था बाजपेई जी ने इसका जिक्र किया है कि अगर 1947 में यहता हो जाता कि केंद्र की भाषा हिंदी होगी और प्रदेशों में प्रादेशिक भाषा है चलेगी तो यह मसला हल हो गया होता उनके शब्दों का अगर उधार लूँ तो अब तो यह एक चक्र व्यूह बन गया है और अभिमन्य की तरह से मार्ग नहीं मिल पा रहा है बड़ी कठिन परिस्थेती हो गयी है और अब भिन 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 भाषाओं के बीच में आपस में प्रतिद्वन्पिता खड़ी हो गयी है और हिंदी और अन्य भाषाओं के बीच में भी एक प्रकार का द्वन्द है बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो हिंदी को व्यूक्ट नहीं मानते हूं का उसका विरोध करते हैं प्रश्न संभौता बड़ा है और वह प्रश्न है कि एक राष्ट के लिए क्या कोई एक भाषा अपेशित है और नहीं मैं यहाँ पर 1936 में मुशी प्रेम चंद के द्वारा दक्षिन भारत की जो हिंदी प्रचार सभा है उसके दिख्षांत महुत्स्वा में उन्होंने एक भाष्ण दिया था उसके दो तीन वाट के पढ़ करके सुनाना चाहूंगा वह कहते हैं हमारी पराधिनता का सबसे अपमान जनट, सबसे व्यापक, सबसे कठोर अंग अंग्रेजी भाषा का प्रभुत्व है कहीं भी वह इतने नंगे रूप में नजर नहीं आती सब जीवन के हर एक विभाद में अंग्रेजी भाषा ही मानों हमारी चाती पर मूंग दल रही है अगर आज इस प्रभुत्व को हम तोड सके तो पराधिनता का आधा बोज हमारी गर्दन से उतर जाएगा मुश्य प्रेम चंद का वह वैक्षान बला महत्रकोर न है और उसमें बार बार वह संकेत करते हैं कि पराधिनता के साथ भाषा का प्रस्ण कैसे जुड़ा हुआ है राश्ट के बोध के साथ राश्ट भाशा का प्रस्न कैसे जुड़ा हुआ है और यदि हम एक देश के रूप में एक जुट होकर के कुछ करना चाहते हैं तो एक भाशा का उप्यूप करना आवश्यक होगा तभी यह संभव होगा कि एक समग्र देश के रूप में एक राष्ट के रूप में हम आगे बढ़ सके हमारा विकास होगो सके मित्रों हम जिस तरह की परिस्थित में जी रहे हैं वहाँ पर हिंदी भाषा का प्रियोग के रूप में जो विस्तार हुआ है उस पर थोड़ा ध्यान देना जरूरी होगा तमाम तरह के प्रियास हुए हैं कि हिंदी का उप्योग कैसे बढ़ाया जाए हिंदी का उप्योग बढ़ाने का अर्थ हिया हुआ कि शिक्षा के ख्षेत्र में राजकास के ख्षेत्र में सर्भत्रिस का उप्योग कैसे हो सारे प्रयासों के बावजूर उच्च न्यायाले और उच्च तम न्यायाले के इस्तर पर हिंदी का प्रवेश अभी भी बरजित साही है उच्च शिछा में, जिसे आप बड़ी अच्छी शिछा कह सकते हैं, वहाँ भी हिंदी तत पर नहीं हो सकी है हिंदी में सामग्री भी नहीं तयार हो पाई है और इसके साथ ही साथ माध्यम के रूप में हम एक प्रकार की असुरच्छा की भावना से ग्रस्त हो गए है वो असुरच्छा की भावना यह है कि हिंदी में हम ठीक से अभिव्यक्ति नहीं कर सकते संबाद नहीं कर सकते या एक मनो भाव सब के मन में बना हुआ है प्रश्न यह है कि अन्य तमाम ऐसे कारियं है अब राजनेता लोग मूट मांगने के लिए हिंदी का प्रियूप करते हैं लेकिन जब मंतिल हो जाते हैं और जब शासन चलाने की बात आती है कानून बनाने की बात आती है तो भाषा बदल जाती है उनका दिष्टकूंट बजल जाता है और नई तरह की समस्याई खड़ी हो गयाती है कारने को तो एक बहुत बड़ा राजभाषा आयोग है राजभाषा का पूरा विभाग है और बहुत सारे अधिकारी हैं और तमाम तरह के प्रयास भी हो रहे हैं एक तक्नीकी शब्दावली आयोग भी है जो लाखों शब्दों को गड़ करके उपलब्ध कराता है ताकि विभिन्य विशयों में हिंदी का प्रयोग बढ़ सके परमतुर जहां तक मेरा अनुभाव है विभिन्य विशयों में उस शब्दावली का योग अभी भी ठीक से नहीं हो रहा है उसके कारण भी है कि वह एक बड़ी कृत्रम शब्दावली है वह लोग जीवन से संबद्ध अपना बड़ा सीमित रखती है क्योंकि उस शब्द गढ़े गए है वह प्रयोग में आने वाले शब्द नहीं है मैं समझता हूं कि एक भाषा को अगर कैद कर दिया जाए कोठरी में और उसमें वायू का प्रवेश नहों तो जैसे मनुष मर जाएगा वैसे ही भाषा भी मर जाएगग भाषा बहता नीर है और उसमें हर तरह के प्रवाह प्रभाव वह आत्मसात करते हुए चलती है और हि हिंदी इस्तरिष्ट से सब्रद्ध हुई है और उसकी बानगी आप उसकी तमाम शैलियों में पा सकते हैं या हमारे लिए घर्व का दुश्य है कि हिंदी का साहित्य बहुत ही विविधताओं के साथ निरंतर पिकसित हुआ है और यदि आप हिंदी की प्रकाशनों को देख हैं तो आप पाएंगे कि हर विधा में चाहे उपन्यास हो या आविय के विधा हो नाटक हो कहानी हो इन सब में नए नए पढ़ाओं आये हैं यह समय जो हमारे लिए उपलब्द है वह बड़ा सीमित है और विशे तो आपने रखा है कि भाशा साहित और उसका अस्तर यह इ जापक है जो कि अधिक विस्तरत चर्चा के पेक्षा करता है मैं संखेट में यह लेख चाहूंगा कि हिंदी भाशा की जो मुख्य धारा है और जो मुख्य प्रवर्तियां हैं उनमें जिस तरह की परिवर्तन की स्थितियां बनी हैं जिनसे आप परचित हैं उनका नामों ल देख कर देना ही परियाप्त होगा कि हम एक दौर में हिंदी को एक उसकी प्रमुख धारा के रूप में जिसे कहा गया जिसे प्रगतिवाद का नाम दिया गया और प्रगतिवाद का जो आशे था वह यह था कि समाज की वे अनुभूतियां और वे पक्ष जो कहीं ने कहीं विचलित हैं चिनका दूख, दर्द, ट्विडा यह अभिव्यति नहीं पा रहा है उसको कैसे सामने लाएगे और उसके साथ ही साथ यह थोड़ा समय का ध्यान दे तो आप पाएंगे कि जो विभाजन की तरासदी थी देश सोतंत्र हुआ तो विभाजन के घाओ के साथ सोतंत्र हुआ यह ऐसी सोतंत्र थी जो इस प्यड़ा के साथ उनको मिली और आप तो सीमा के पास हैं कितने परिवार जो है वो शारणार्थी बन गए सीमा रेखा के दोनों और और उनकी पीड़ाएं किस प्रकार की हैं उनके तमाम रूप हैं कश्मीर में दे हैं चार और इस तरह की पीड़ाएं हमको दिखाई दे रही हैं और वो घाओ जो है वह भिन भिन रूपों में रिस्ता रहता है इस पीड़ा को भी तमाम सारे उपर्ण्यासों में उन वेधनाओं को रखा गया है और चाहे आप जैनेंदर की बात करें या गृष्मसानी के तमस की बात करें बहुत सारे उपर्ण्यास हैं बहुत सारी कहान बदू हिंदी सम्में जहां पर इनकी चर्चा गंभीरता से हुई है और इस मानिवे वेदना को सामने उठाया गया है। बदू है और जो बुश्र की कहानियों में जिसका महत्वपूर स्थान है वो आगे चल करके कहानी की विधा कितनी सम्रद्ध हुई है। और दीरे दीरे जो पाहिवारिक जीवन की संगरियां एकल बरिवार बन रहे हैं और अब तो एकल मातायां बन रही हैं। कारी की परिस्थितियां बदल रही हैं। गाउं छोड़ करके लोग शहर आ रहे हैं। जो विस्थाबन हो रहा है। और इसके साथ ही साथ जो मानवी मुल्यों को ले करके एक परतार की कश्मकश हमारे सामने खड़ी हुई है। और हमारे उपर जिस तरह से वैश्वी करण या भुमंदली करण का प्रभाव एक आर्थिक मनुष्य का जो जन्म हो रहा है। जो बाजार को ही अंतिम सत्य मानता है। और रिष्टों, नातों और हर प्रक्रिया को उसी रूप में देखता है। यह एक बड़ी भारी चुनोती आई है जिसने हमको प्रभाव और यह साहित्य में उपलब्द हो रहा है। सेक्स और उसके उससे जुड़े हुए तमाम सारे प्रश्न खड़े हुए है। थर्ड जेंडर जिसे कहा जाता है। वह भी प्रश्न हमारे सामने खड़ा हुआ है। और न्याइक रूप से उनको सबलता मिली है जो किंदर वर्ग है। वह भी साहित्य में सामने आया है। उस पर भी विचार किया जा रहा है। स्त्री को केवल भोग्या, स्त्री को केवल शद्धास्वद मान करके उसको पुजा की वस्तु एक और आप आते हैं लेकिन दूसरी और उसका शोशन भी होता है। यह प्रश्न भी बड़ी गंभीरता से उठाय गया है। पूरा स्त्री वादी चिंतन आरंब हुआ है, जो कि इस प्रश्न को सामने रखता है कि स्त्री सत्ता का क्या अर्थ है। पित्र सथात्मत समाज में इस्त्री की क्या स्थिति है और उसकी क्या चुनोतियां है इसको ले करके कविता में भी उपन्यास में भी कहानी में भी प्रश्न खड़े हिए इसके साथ ही एक महत्वपूर्ण जो चिंताधरा विमर्ष की हिंदी में उपस्थित हुई है वह दलि विमर्ष के नाम से खड़ी हुई है जो यह प्रश्ण उठाते हैं कि जो समाज का हे वर्ग कहलाता है जो अस्प्रिश्य कहलाता है जिसको वे सारे अवसर वे सारे अधिकार नहीं प्राप्त होते हैं जो मनुष्य के रूप में प्राप्त होना चाहिए बहुत सारी आत्मकथा लिखे गई है बहुत सारे उपन्यास और इसके साथ ही साथ हिंदी की आलोचना को भी एक नई धार दी गई है और नई दृष्ट से उसको देखने का प्रयास किया जा रहा है और दलित वीमर्श अपने आपने बड़ी चर्चित विधा जो हिंदी की आलोचना है उसमें कर रहे हैं इसी प्रकार जो गिरिजन हैं जो लोग दूर दराज के खेत्रों में रह रहे हैं जो जन जातियां हैं उनका जो चिंतन है उनकी जो दृष्टी है उनकी जो विश्व दृष्टी है उसको सामने कैसे ले आए जाए इसे के ऊपर भी हमारा ध्यान आकरिष्ट किय जा रहा है वारत की बहुत सारे से खेत्र हैं जो जन जात बहूल है चापुर्वोतर का खेत्र लिजए आप छटीसकोड में चले जाईए तमाम सारे खेत्र हैं जहांपर उनका कष्ट जुर है उनका जीवन का संघर्श एक नए रूप में उपस्थित होता है उसकी सांस्कृतिक सम्रद्धी और उसकी जीवन्तता सामने ले आई जाए इसका भी प्रयास हो रहा है और मैं समझता हूँ कि समाज की जो विविधता थी वर्ग के रूप में समाज को भी बाजन जो था जो एक तरह से वर्टिकल या उपर से नीचे निम्न वर्ग, मध्यम वर्ग, हुच वर्ग, इसकी जो बात्चिती इसके साथ एक जो हर्जंटल कह लिजिए या ख्षैटिज कह लिजिए जिसमें की भिन भिन जो तो समाज के समुधाय हैं उनकी चिन्ताओं को कैसे धार दिया जाये, कैसे उनको व्यक्त किया जाये, कैसे उनको प्रस्तुत किया जाये तो हमारी जो सामाजिक विविदता है, चाहे वह राजस्थान के आने वाले लेख़न हो, आप उनकी हिंदी की कथाओं को आप लीजिए, उनके जीवन को आप लीजिए, या फिर दक्षिन भारत में भी हिंदी का लेखन हो रहा है, और वहां का जो लेखन उसको भी आप देख हो रहा है, उसका जो शवरूप है, वह स्थानियता को, वहां की जो एक प्रकार की आप उनके चला था आंचलिक, और जब आँचलिक की बात करते हैं तो उसका प्रकार की बन्यासों का नाम मारे जेहन में आता है, जो कि उस छेत्र विशेश की प्रकृत को उसकी महक को हमारे सामने ले आता है और मुझे याद आता है परती परिकथा मुझे याद आता है पूरा जो रेणवाब साहित्याप ले लीजी नागारजुन का साहित्याप ले लीजी कई ऐसे लेखक महान हुए हैं और हैं जिनका लेखन चल रहा है जो हमारा ध्यान इने दृष्टियों से आक्रिष्ट कर रहा है। आवारा मसीघा अगर आप देखिये जो शारत्चंद्र को ले करके अद्भूत जीवनी है जिसका कोई अब तुलना नहीं कर सकते हैं। अद्भूत है। इसी प्रकार आप देखिये कि बहुत सारे नाटक हैं आप गिरिश करनाड का नाम जानते हैं। विजय तेंदूलिकर को जानते हैं। मराठी का बहुत सारा महतोपुर नाटक साहित्य है जो हिंदी में आया है। घासी राम कुत्वाल को आप देखिये। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि हिंदी के जीवन में अन्य भाशाओं का भी योगदान है। साहित्तिक स्तर पर यह आदान प्रदान भी यह भी एक बड़ा महतोपुर प्रशन है कि हिंदी इन भिन भिन भाशाओं के संपर्क में आ करके उनके साहित्ति के साथ संपर्क में आ करके किस तरह नया स्वरूप ग्रहन कर रही है। नए शब्दों का उपयोग हो रहा है। नई प्रवर्ति जो है वह दिखाई पड़ रही है और ऐसे प्रियोग करने वाले तमाम सारे लोग हुए हैं आपके आसपास के एक बड़े प्रसिद्ध लेखक, कवी, उपन्यासकार, कहानिकार हुए हैं जिनका उन लेख में जरूर करना चाहूँगा। जो अदुफुत व्यक्तित्यों के धनी थे, सच्चिदानंद जहीरानंद वात्सायन अभिये कवी कर्म उपन्यासकार सैनिक के रूप में भी उन्होंने कारे किया था और जीवन के तमाम सारे प्रश्णों को अनुभव किया था और साहित्य की शैद ही को आ हो जिसमें उनकी लेखनी ना चली हो और विश्व साहित्य में अगर आप तु जोना करना चाहें तो उसके अनुपूल उसस्तर पर संबाद करने का माद्दा वहां आपको दिखाई पड़ता है चाहे वो उनका शेखर एक जीवनी हो चाहे आप अरियो करना प्रभा में उनका कावे संग्रह हो या फिर आंगन के खवार द्वार उनका कविता संग्रह हो आत्मनेपद उनका लेख संग्रह है अगर आप उसको देखी मैं एक उदाहान के रूप में कहना चाहता हूँ कि हिंदी भाषा और अभिव्यक्त के रूप में अद्भुत रूप से प्रकर हुई है और उसकी ख्रमता में बड़ा विस्थार हुआ है कालिदास को लेकर के अद्भुत उपन्यास लिखा गया है अशुतोष जी के नगर नजर में अगर ना आया हो तो देखें वो जो सुरेंद्र वर्मा का उपन्यास है काटना शमे वरिट्ष को कमल पंखुडी की डाल से कुछ इस प्रकार का नाम है अद्भुत उपन्यास है जिसमें कालिदास के जीवन को केंद्र में रखकर और उसमें इतने प्रवाह के साथ संस्कृत निष्ट भाषा है वो लेकिन कहीं मुझे उसमें कठिनाई नहीं लगती है आप इसी प्रकार आचार हजारी पुषाद दिवेदी के जितने भी उपन्यास है चाहे वो अनामदास का पोथा आप लें चाहे चारुचिंद्र लेख लें चाहे बान भट के आत्म कठाल है तो एक ऐसी हिंदी की रचनात्मकता है जहाँ पर संस्कृत का भारत के निरंतर उसका जो एक संस्कृत का प्रवाह है वहां से वह जीवन ग्रहन करती है निबंधों के खेत्र में बहुत सारे ऐसे कारी हुए हैं चाहे कुवेरनाध राय का लीजी अग्रेजी के भी बड़े अच्छे निबंध है अंडित्विद्यानिवासमिश्र के निबंध है तमाम सारे लोगों ने यह निरंतर विवेकी राय के निबंध है तमाम सारे ऐसे लोग हैं जो कि भार्तिय संस्कृत की जीवनतता को आत्मसात्र करते हुए और उसे वह जीवन से जोडने का कारी है यह एक बड़ा गंभीर प्रश्न हमारे सामने है कि अंग्रेजियों का भारत में आना अितिहासिक रूप से बहुत बाद की घटना है और भारती संस्कृत का प्रवार कितने वर्षों से है उस जमेले में मैं नहीं पढ़ना चाहता ज्ञादा तर लोग उसे चार पांच हजार वर्ष पूराना तो मानते ही है वह वेद का आरमभू कुछ लोग कहते हैं कि भाई वो तो तीन हजार या चार हजार या पांच हजार वर्ष पूराना पर तिन हजार तो कम से कम मानते ही हैं जो भी आप मानिये अब वह वाचिक परमपरा वह वाकेंद्रत परमपरा जिस तरह से विक्षित हुई और जिस तरह से वह निरंतर बनी रही वह अदुबुत है और तमाम सारे आक्रांताओं के थपेड़ों के बावजूद ज्यान की जो राश थी वह कहीं न कहीं सुरक्षित रही उसके तमाम उपाए भी उस पद्धती में थे जैसा कि हम सब लोग जानते हैं और आचारी आश्टोर्ची तो उसके पंडित ही है जाह सूत्र की पद्धती हो वारतिक हो भाष्य हो उसकी व्याख्या कैसे की जाती है कै कैसे उसे संग्रक्षित किया जाता है इसकी तमाम तकनीकें उसमें थी और उसकी वज्यानिकता और संदिध्ध है चाहे वह पाणिनी का अश्टा ध्याई हो या फिर योग सुत्र हो या फिर ब्रह्म सुत्र हो धर्म शास्त्र हो चाहे वह शुक्रनीती का जो शास्त्र आप उसमें नीती पड़ते हैं, वाओ, स्मृतियां है, फुरान ग्रंथ है, महां बारत है, रामायर है, ऐसी अद्भुत सामगरी मैं नहीं जानता है कि दुश्रों में कहीं अन्यत्र उपलब्द हो, तो इतने बड़ी विरासब के साथ ही अदेश जो है वहां आगे बढ़ा है, आ और हिंदी में स्वतंत्र रूप से स्वाधीनता को जीवित रखने के सारे लशन मौझूद हैं, और वह सबसे जुड़ने के लिए ततपर है, और उसमें यक्षमता भी मौझूद है, प्रश्निया है कि हम इसके लिए कितने ततपर हैं, और कहां रख हमको सफलता मिली है। जो विस्तार रखा है, उसका अंतिम अंश रखा है, स्तर और उस पर बहुत संखेव में उस बात करना है, विचित समस्तम। हिंदी का विस्तार जब होता है, तो वह लोक जीवन से जुड़ती है, और जैसा कि मैंने कहा कि हिंदी के जो तमाम उपभाशाएं हैं, बोलियां हैं, वहां हिंदी का प्रकाश है। अब यह एक बड़ी बिचित्र स्थिती हमारे सामने है, हमको इस पर वचार करना पड़ेगा, हर्याना का आदमी जो हिंदी बोले, राजस्थान का जो हिंदी बोले, मायू छेत्र का रहने वाला जो हिंदी बोलेगा, अब उन सब के हिंदी भिन भिन प्रकार की होगी, बिह जिसे पिटफर हुआ शा कहते हैं और तालव शा कहते हैं मूर्दानियों और धन्तिसा यहां सब भेद जो है वो बड़ा धूमिल पड़ जाता है दियार के लोगों से मिली है पूछे आप लगैं जो स्थानियों परभाव उसमें आता है और जो फंदि की बंधमाला है और उसमें मात्रा का उपयोग कैसे किया जाक हां अनुस्वार लगे अब संबन्द लिखते हैं तो अब हिंदी की जो बढ़न माला है उसको केंदरी हिंदी निजेशाले ने एक स्थिर किया है उसका एक रूप जो प्रयोग में आना चाहिए और तमाम सारे जो हिंदी के फांट है वहाँ भी हम पाते हैं कि कई प्रकार की भिंता दिखाई पड़ती है कुछ एक प्रकार का उप्योक जैसे गवां लिखना हो फस्थ नां तो गवां का लेकष बड़ा कठिन है तमाम सारी समस्याय है हमारे सामने आते ही अवांग में लिखी है तो गवां खोजी है कोई येग तो कश में नहीं है तो यह सारी कठिनाया हमारी हैं तो भाट इसे जो डिजिटर टेकनोलोजी आई है और जिसका उपयोग खूब हम कर रहे हैं और उसके माध्यम से लिखना पढ़ना आसान हो गया है संचार की प्रक्रिया सरल हो गई है उसकी अपनी कुछ सिमाय भी है मैं समस्ताओं की निश्चित रोप से उनका जायेगा बहुत साथे लोग घंजो के कारी कर रहे है और बड़ी आसानी से अब इस एलेक्ट्राणिक माध्यम के द्वारा हम संचार कारी कर पाते हैं हिंदी का उपयोग कर पाते हैं तो हिंदी इस तरिष्टी से संबर्द हो हुई है आप लोग ब्लाव लेते हैं वाटसे पर कविता भी आती है, कहाने भी आती है, चर्चा भी उती है, और इस सोशल मीडिया में रचनात्मत अभिद्यक्ति का एक नया अवसर पैदा हुआ है, जो अच्छा भी है, बुरा भी है, और उसमें भाशा में विखार भी आ रहा है, भाशा प्रयोग में जो है, चुस्ती कम हो रही है, और ठीप्रकार की कछिनाईयां पैदा हो रही है, भाशा में गवरो बोध अगर हो, कि हम बढ़या हिंदी बोलें, अच्छे हिंदी बोलें, और भिन भिनेकारियों में उसका प्रयोग करें, तो यह संकल्प जब प्रबल होगा, तो मार्ग मिलेगा, मैं समस्ता हूं कि ये संचार माध्याु माए जो विस्थार हुआ है उनक bisher पर दोनों प्रकार का प्रभाव है आप जो टीवी पर हंदी का प्रयोग देखते हैं तमाम चैनल है और उन सब में हंं हिंदी का इस्तर भिन भिन प्रकार का है और उनमें तरह तरह की छूट लेली जाती है कि किस भाषा का प्रियोग करें कई बार तो बड़ा कश्ट होता है जब हम बहुत शुद्ध भाषा का प्रियोग लेखन में या बोलने में सुनते हैं और पढ़ते हैं और देखते हैं तो भाषा के प्रती एक सजगता जो होनी चाहिए वह हमारे मन में शायद नहीं है उसका एक कारण भी हमको लगता है कि अब सारी बस्तुएं जो हैं इतनी बहुत आयत में देरे-देरी उपलद होती जा रहे हैं भाषा का प्रियोग कैसे किया जाए और उसको संदर यह उसका जो भाषा का है जिसे शुष्ठ कहते हैं संदर प्रियोग जिसे कहते हैं वह प्रियोग करना और उस प्रियोग से सुख प्राप्त करना इसका एक अभ्यास होना चाहिए यह अध्याकों का दायतु है, ध्याले में दायतु है कि भाशा और साहित्य में रूची का प्रवेश हो और विद्यार्थी देखें कि किस प्रकार से अच्छी तुस्तक आ रही है, बढ़ियां उसमें रचना आ रही है और इस ध्रिष्टी से यह बड़ा दुर्भाग गये कि हिंदी छेत्र में पढ़ने का रिवाज कम हो रहा है, पुस्तकों को लेने का रिवाज कम हो रहा है और जो एक स्तर है, वह कहीं ने कहीं उसके साथ हम समझोता कर रहे हैं जो स्तर होना चाहिए, उस स्तर पर हम नहीं पहुँच रहे हैं किसी भाषा में हमको यदि लगाओ है, यदि हम यह चाहते हैं उस भाषा का स्तर बढ़े तो यह लगाओ आएगा कहां से, वहाँ भाषा जब मूलेवान होगी और वहाँ भाषा मूलेवान हो, इसके लिए आवशेक है कि उसका प्रियोग हो किवल काम चलाने के लिए नहीं, अपनी मूलिक अभिव्यक्ति के लिए अपनी सरजनात्मक जो शमता है, उसको आकार देने के लिए यदि हम भाषा का प्रियोग करने हैं तो भाषा मजेगी और उसमें पालिश होगा, उसका सवंदर ये निखरेगा, ऐसा प्राय होता है, हम सब लोग जो लिखते हैं उसमें दिखाई पड़ता है, पुटियां होती हैं, हम उसको ठीक करते हैं, और अच्छी भाषा का प्रयोग करने का प्रयास करते हैं, तो भाषा के प्रति एक सजगता अपिक्षित है, यह एक दुरभाद्य का प्रशन है कि जो हिंदी के समाचार पत्र हैं, उनको अगर आप देखिये, तो कुछ ही समाचार पत्र हैं जो भाषा के प्रति सचेत हैं, और बहुत सारे समाचार पत्रों में तो जो बहुत सारे लेखन की सामघरी जो उसमें प्रस्तुत होती है, जो छपी ही दिखाई पड़ती है, अब उसमें जो हेडिंग है, वह भी अंग्रेजी के शब्द के साथा आती है, यह बड़ी अविक्ष्ब मन में आ रहा है, कौफ तो होती है उसको देख करके कि किस प्रकार आप दुरूपयोग कर रहे हिंदी का शब्द उपलब्ध है तब भी आप उसको करें बहुत सारे उदारन जेहन में हैं मैं समय के अभाव के करन का उलेक नहीं कर रहा हूं लेकिन हिंदी के तमां समाचार पत्र हैं जो कि अनावश् कर्म में अधिव्यक्ति के कर्म में और ज्ञान में ज्ञान की भाशा के रूप में वहाँ पर उसे जगह देनी पड़ेगी अभी हमारे मन में अंग्रेजी को ही प्रामाडिक मादे रखने का एक भूत छाया हुआ है तमाम सारे विशयों में पृतिपादन के द्रिष्टी से हम अंग्रेजी में कहेंगे आसाम में तो हिंदी की पीरदी अंग्रेजी में लिखने का विदान था अब जाकर के शाद दो एक वर्षों में बदला आए हिंदी अगर हमारे राष्ट्र गवरों के साथ जूरी हुई है हमारे समाज और संस्कृति से जूरी हुई है जीवन से जूरी हुई है तो हम उसके विस्तार का प्रयास करेंगे मैं अपनी बात समाप्त करूँगा और उसको एक छोटी सी चार पंति की कविता के साथ करूँगा जो वर्धा में राष्ट्र भाषा प्रचार परिशद में एक धीत गया जाता है उसका एक अंश है आप सुनें और उसके साथ अनुभाव करें अपने आपको कि हिंदी कहा हुनी चाहिए और क्या उसका हमारा लिए माहत्व है भारत जननी एक हृदय हो एक राष्ट्र भाषा हिंदी में कोटी कोटी जनता की जय हो भारत जननी एक हृदय हो धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद तर बहुत ही सुन्दर व्याख्यान और बहुत सुन्दर आरम इस विचार उत्थव व्याख्यान माला का पूरा जो कुछ हम सुनना चाहते थे वो सारा आप में इस अल्फ समय में समेट रस्त किया बहुत सुन्दर अभिव्यक्ति और बहुत सुन्दर आपका समवाद शैली भी थी साथ में पूरी इतिहत के से लेकर चले भटिकाल से भी परिशित कराया और उसके बाद कुछ हिंदी में है, अभो है, अभिवक्ति है, जो वह स्कूलवर है, सागर है, कितना गहरा है उसमें जूप्टी लगवाई और उसके बाद जो स्तर की बात की, जो गर्व की बात की और जो इस परिदुशन की बात की इतनी सारी बातें एक साथ इतने सवं समय में और इतनी अच्छी तरीके से और इस हिंदी के समर्ण। के लिए हम कहा हैं हमने जाना है और क्या-क्या हमारे सामने समझ जाएं है आपने बहुत सुंदर साहिते से इस सब्सक्राइब को बताया वास्ता में भाशा और साहिते के साथ युवाओं को जोड़ना शिक्षक का परमधरम है और भाशा प्रियोग ही भाशा को वस्त बना सकत किवा आधिर कि हम अमड्रेजित लिए परभावित निए उस्के प्रती बहुत शक्राइबी नहीं है तो इस वी आधिny ज ही है और इंघ्ञाट ही है ज아 करने दर भी लाभा इन द्रीन गनोथ हुए है एक विचार पैदा करें, एक विशा उनको दे, ताकि लोग उसका चल कर अपने कर्टरजे का निर्भाद कर सकें, तो हिंदी के लोग भी बाद से ऐसे हैं, हम जैसे जो अपने कर्टरजे का निर्भाद तो करना चाहते हैं, लेकि उनको आप जैसे लोगों के विचार सुनकर कोई जागरिती आती है और यही इस सारी विचारों सव्याख्षान माला का उदेश्य है जो सच में आपके इस व्याख्षान के कुई तरह से सफल हुआ है फिर भी और लोगों से जो हमारे साथ जीने हुए थे जो में अगर प्रश्न ना भी हो तो कुछ टिपणी हो कुछ और मन में कुछ किसी प्रकार की कुछ शंका हो आप लोग सांजा कर सकते हैं डॉक साप के साथ जो मैं मुझे लगता है कि जब तक कोई और विचार करें इस विशे में मैं तो बातें आप से जिस वकिए विशे सोचा गया था बिलकुल आपने एक सकारात्मक दृष्टी कूंड जो है वो हमें उस दृष्टी से देखना सिखाया है इस सारे विशे के उपर लेकिन जिस वकिए विशे हमने सोचा था विचार किया था तो हमारे सामने समस्या ये थी कि हिंदी के व्यक्चितों को परिभाशित कैसे करें एक जो मांदर्ण हमारे सामने तब था कि चलिए रामचरित मानस को हम आदर्श स्थिती मान लेते हैं और उससे हम हिंदी को परिभाशित करें उससे ना पें उसके बाद जो स्वतंतरता संग्राम के माध्यम से जो हिंदी की स्थिति आए जिसमें भावनात्मक आंदोलन का प्रभा बहुत अधिक था और वहां भावनों ने विचार को परिभाशित किया स्वतंतरता संग्राम के रूप में और 1947 के बाद मुझे लगता है कि वो जो नहरू नुमा जो हि संदी आई कि हमें काम करने हैं बड़े-बड़े और हमें करके दिखाना है इस तरह की भाशा ने आकर के कई तरह की समस्यां हमारे सामने पैदा कर दी लिखा जाता रहा है लोगों ने बड़े सगन रूप से लिखा है इसमें कोई संदेश नहीं है आपने हजारी प्रसाद वेदी का नाम लिया है और बहुत सारे लोगों का लेकिन उनमें से दो जो पक्ष रह गए मुझे लगता है उन पर हमें चिंता भी करनी चाहिए एक है सांस्कृतिक पक्ष और दूसरा है इतिहासिक पक्ष इतिहासिक उपन्यास जो लिखे गए एतिहासिक साहित्य जो लगागया जैसे कम मुंशी बगारा उसका बहुत अभाव होता चला गया अब जो साहित्या रहा है वह एक चंता का बहुत विशह था ऐसी हिंधी जो अब भारतिता के साथ तो जुड़ी ही नहीं हुई है अंग्रेजी में जिसे हम डिस्कनेक्ट कहते हैं और दूसरी तरफ से जो सांस्कृतिक पक्ष है उसमें भी केवल वो ब्राह्मनवाद दलितवाद स्त्री विरोधी और पाखंड इसी को लेकर के रह गया है तो इसके बीच में जो व्यक्तित तो बन रहा है भाशा के माध्यम से समाज का वो बड़ा तूटा बिखरा सा असंगत सा है तो इस पे मैं जरूर चाहूंगा कि मैं इस दृष्टी से इस विश्व को देख रहा था और हम इस पे बात करें दूसरा जो संदर्प में आपसे आपके प्रतिनी वे जो किये जा रहे हैं या यूं कह लिजे कि अभी तक कोई भाव और कोई विचार हिंदी का ऐसा नहीं है जिसने विश्व को प्रभावित कर दिया हो या पूरे समाज को प्रभावित कर तो उसे एक नहीं दिशा दे दी हो जैसे अंग्रेजी में रहा है और तो और दुख की बात यह है मतलब यह मैं आक्षेप नहीं लगा रहा हूं आपके सामने मैं बिल्कुल भी आक्षेप की भाशा में बात नहीं करता है केवल अपनी दुख और पीड़ा आपके साथ सांजा कर रहा हूं और सभी के सांजा कि जितने भी हम शब्द प्रयोग कर रहे हैं इस वक् सुरीग और अब्राहिमिक हैं मिलेंगे आज जिस अर्थ में फ्रीडम को हम सुःतंतरता बना करें प्रस्तित परे रहे हैं वो सु अर्थ में है ही साहित्यकार की और इंगित कर सकते हैं कि ये एक सर्वश्रिष्ट और सर्वोत्तम साहित्यकार है और ये पहमाना है हम लोगों ने हजारी प्रसाद वेदी कोर्सिस में से निकाल दिया गुरुदत को तो बिल्कुल ही कंडम कर दिया कि अरे ऐसे व्यक्तियों को हम कैसे पढ़ा सकते हैं और उसके नाम पर हम जो कुछ लिख रहे हैं वो इतना टूटा फूटा और इतना बिखरा हुआ है कि और मैंने सच मुछ अब वो हिंदी के उपन्यास तो पढ़ने बिल्कुल ही छोड़ती है कविता तो मैं बहुत कम ही पढ़ रहा था लेकिन लगवत पिछले पांच वर्ष से तो हिंदी के उपन्यास तो बिल्कुल ही बंद कर दी क्योंकि वो देखे उपन्यास मैंने और जैसे उनकी भाशा थी और जैसे आदा उधूरा बोध लेकर के आये हैं ब्रेस्ट का जो ब एक तरह का एक पक्ष था जो आपकी बात सुने से पहले था लेकिन मैं जुरूर चाहूंगा कि आप इसके उपर एक टिपनी आबश्य करें ताकि मेरे मन को भी संतोश हो और मुझे लगे कि मुझे अतिबाद्धिक्ता में नहीं जाना चाहिए और बहुत नकारात्मक नहीं बड़ी सुंदर बात आपने हमारे सामने रखे और चुंकि समय का बात है इसलिए सरवांग पूर्ण विवेचन करना संभव नहीं था पहली बात मैं शुरू करूं कि जो प्रथा थी ब्रिंदा बनलाल भर्मा को आप ले ले तमाम सारे राहु सांकरत्यान ने भी बहुत सारे उपनियास लिखे हैं रांगे रागहों का है तमाम सारे लोगों ने एक समय में यह विचार रखा और जो अईतिहासिक प्रवर्ति थी उस उसको देखने की जो कोशिश थे और उसको समाज से जोडने का एक प्रयास भी उसमें नहित रहता था वह एक प्रकार का जो बदलाव आया जो आपको भगोती चरण वर्मा में मिलेगा, अम्रतलाल नागर में मिलेगा और रागदर्भारी के लेखक श्री लाल शुक्ल में म हमारा सामाजित जीवन है, उसका जो यथार्थ है, उसकी जो चिंताएं है, मैं समस्ता हूँ, जो बड़ी जबरदस्त प्रस्थुती है उस द्रिष्ट से समकालिनता की, जो कंटेम्पोरैनिटी है, वह हाभी होती रही और वह जो हमारा व्यापक अतीत था, जो विस्तृत अत प्रस्थृत था या है, उधर जो है वह अध्यान प्रिक्षाकर कम हो गया, मैं आपकी बात से सामत हूँ, कि जो बदलाव आया, देश की मानसिकता में, और देश को एक फार्मूला दिया गया, कि देश को बिकसित होना है, और विकास का अरत है कि पश्चिम जहां पर आज वहां पर हमको पहुंचना है, और उसी के नकल करते हुए उसी तरह का हो जाना है, अब यदि आपकी शिक्षा नीदी इस प्रकार की हो जाए, आपके वो द्योग दंधों का विस्तार इस प्रकार का हो जाए, जहां पर एक प्रकार से गांधी को निरस्त करके, खारिज करके एक नई धारा हमने प्रवाहित की, ताधी तो विकेंद्री करण की बात करते थे, स्वावलंबन की बात करते थे, स्वधेशी की बात करते थे, कि हर खेत्र, हर गहाँ अपने आप में इतना संसाधन युक्त हो जाए, वो किसी और से मांगने न जाए. शिच्छा की भी बात वह जो करते थे, वह यह थी, कि पढ़ाई करते हुए, किसी और किसी पाउशल को बच्चा सीख ले, ताकि अपने पैरों पर खड़ा हो सके. हमने सब कुछ भूला दिया, बिस्मित कर दिया, और बिल्कुल रास्ता बदल दिया, जाना था जिधर, छोड़ करके जाना था, जापान पहुँच गे चीन, तो हमारा जो स्वराज जेका जो दृष्टिकोन था, और हिंद स्वराज में जो चर्चा की के चर्चा आज भी ह होती है, लेकिन वह एक पुस्तक के रूप में चर्चा होती है, हमारी नीत के लिए वह अवपयोगी नहीं होती है, तो जो भार्य उद्योग लगाए गए, जिस तरह की व्यवस्था हमने विक्सित की, उसमें बहुत कच्चतो अनावश्यक व्यवस्था हमने की, और जटिल है, इस प्रशन का उत्तर हमने दूसरे घंग से देखना शुरू कर दिया, कि जब हमारी आवश्यक्ताइं जादे होंगी, जब खूब सारा सामान हमारे पास होगा, तो हम समर्द जाओंगे, और यह अवरम बना रहा, गांधी जी तो बिस्मृत कर दिया गया, गांधी का ज जमीनी हकीकत को पहचान करके थी, मारे प्रथम प्रदानमत्री नहरू का जो दिश्टकून था, वह शायद इंगलेंड में जितने दिन रहे और कहीं उससे जादे बापू जो है, इंगलेंड और दक्षिन अफरीका में अर्थात, विदेश से संपर्णू का ज्यादा रहा और उस अनुभाव से उस प्ल्या को उन्होंने देखा था, उन्होंने देखा था कि दक्षिन अफरीका में आठ साल सत्यागरा उन्होंने किया था, पाला, और उन्होंने उस सारी वेदना को महसूस किया था, तो वह अगर उनको रिजेक्ट कर दिया, कर दिया नई मर्यादाइं अपने लिए स्थापित कर ली जो हो रहा है उसका खानियादा को भुगतना पड़ेगा हम जहां है वह मार्ग जो हमने चुना उसमार्ग का हिक परिडाम है कि हम इस तरह की तरह की समस्याएं देख रहे हैं परिवार में बिविटन देख रहे हैं जो उपद्रव है उतुपात है जो परिवर्तन है जो विसंगत है वह असल पर हम उसका यह परिणाम है अब साहित्य की संबेदना इसके साथ किस प्रकार की रही है साहित्य जो है साहित्य का यहू देश्य है आप तो पंडित ही है शिवेत रख्षते लेकिन अब जो शिव की परिभाशा हो गई वह तो अशिव की हो गई तो साहित्य के लिए जो लक्ष होना चाहिए था मनुष्य जीवन की जो क्रिष्टता है उसको कैसे प्रभाशित किया जाए यह प्रश्म हमारे सामने है और यह साहित्यकार के लिए स्रिजनात्मत चुनाउती है कि मूल्य विहीन साहित्य वस्तिता साहित्य का जो अर्थ है वह नहीं हो लिट्रेटर तो है लेकिन जो साथ में लेकर के चले जो सहित्य का जो भाव साहित्य में जो होना चाहिए वह तो उसमें नहीं है वह जितिति स्तरपरगवण ही हो जाता है तो यह जो हमने सामाजिक और आर्थिक और सांस्कृतिक विकल्प अपने लिए चुने, उसमें ये तुनोतियां खड़ी हुई, और आप विल्कुल निराश नहों, सही कि में तुमी चिनगारियां हैं, और उनमें चिवन है, और उसमें चेतना है, और मैं आशा करता हूं कि उसमें यह विचार आएगा, और मनुष्य की जो वास्तिविक्ता है, और मनुष्य का जो श्रेय है, उस श्रेय की ओर कहीं कहीं आगे बढ़ने की कुशिश करेगा, इसी भरोसे पर जीने की जरूरत है, हम प्यास करें कि यह भाव कहीं कहीं आगे आए, और देखें कभी विविकानन्द की विभूत ही आ कि आत्मना हम उप्षार्थम जगद हीता है तो मैं समझता हूं कि उसी उसी लख्ष को पुना पुना जीने के आवशकता है तो निराश होने से काम नहीं चलेगा और अपने दुवेदी जी का उपरन्याद दुवेदी जी का लेख तो है उतज क्योंकि कहता है कि हम बिल्कुल पाताल से भी अपना रस जो है खीचेंगे पहाड़ पर्रा कर पत्थर पर्रा करके भी जी मुने रस प्राप्त करेंगे कि बिल्कुल मैं तो उनके पुना नवा से बड़ा प्रभावित हूँ कि दुबारा घास फिरो गरती और ये मुझे लगता है कि बिल्कुल सही बत है कि न्यू एडुकेशन पॉलिसी में हम हिंदी के जो स्लेवसिस हैं जो विशे पाठे करम हैं उनको पुना परिभाशित करे अब केबल इस बातों से काम ना चलाएं कि भी हिंदी के कविता में क्या लिखा गया उसका प्रसंग क्या था अब उसको नए संदर्भों में उसको आलोडित करें, देखें, समझें, ऐसी अपेक्षा है, बाके तो हिंदी वालों के दाइत वह है, उसमें हम लोग तो जादा क्या कह सकते हैं, लेकिन अपेक्षा ज़रूर है कि कहीं इस न्यू एजुक्रिक्शन पॉलिसी में शुचुर्श ची मुझे रखता है कि इसके लिए एक जो बेचैनी आपके मन में है, मेरे मन में है, तमाम सारे लोगों के मन में है, एक उथल उथल चल रही है और नहीं शिक्षा नीती इस प्रकार का एक अवसर जो है वह हमारे सामने रख रही है जहां पर ये विकल्प पहचान करके कि क्या हम पढ़ने को द्यां कैसा मनुश्य हम बनाना चाहते हैं, इसका संकत को नए धन से करने की आउशक्ता है, दिक्कत जो हमारे सामने आती है वो ये है कि आज का जो संचार माध्यम है, इतना ज्वलंत है, इतना सक्री है, इतना तातकालिक है कि कौन सा नया माडल पेरिस में आज हुआ आज ही हमको पता जाता है, और हमारी चिंता है हो जाती कि वो हम कैसे अपना लें, तो यह भाव जो है, अब सुने में लोग कहेंगे कि क्या बकवास है, लेकिन जो ब्रह्म, सत्यम, जगन, मिथ्या, तो जो मिथ्या में सत्य का जो आभास, जो अध्यास है, वो कुछी स्पकार का हमारे मन पर चा गया है, वो भेदे ही नहीं कर पाते कि क्या अश्रे है और क्या प्रे है, क्या करना चाहिए, हर चीज जो चमकती है, वो अच्छी हो है का तो नहीं सकता, यह प्रशन बड़ा गंभीर है, और कहीं ने कहीं मन में इस संतोष के साथ कि भाई, आखिर क्या था कि बेद अभ जीमनी की शक्ति, जो इन सारे धन्जावातों के बीच उसको जिलाए हुए, वही न कोई तत्व होगा, उसको अपरुशे न मानें, आप कोछ अनादियनन्त न मानें, यह तो मानेंगे कि अभी तक तो वो अनन्त बना हुआ है, तो अभी तक का अन्त नहीं हुआ, तो अभी वो जो जीमनी शक्ति है, वो कहां से किन मूल्यों से आती है, इसका बात तो करना पड़ेगा, विचार तो करना पड़ेगा, निश्चित रूप से दुबारा इस पर हम चप्चा करेंगे, मैं कुछ और भी बिंदू फिर आप से बात में बात करेंगे, लेकिन अभी क्योंक प्रेश प्रेश का प्रेश पिन है जो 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 है और वहारा समय सोगे पूरा है और मैं अब वह बहुत सुन्दर चर्चा की आश्रतोस्ति आप की यह चिंता भी रखनी चाहिए, तुब फिर फ्रेशन जो है वो और उबर कर सामने आते हैं इंडी वालों को अपने प्रे अपने आप पर भी और पूरे समाज पर भी कि हम पिछड़े के नहीं हम कुछ ना कुछ करके रहेंगे तो आज इस उसे राख्यान से बहुत भावित हुए हैं और लाभावित भी हुए हैं और अपने करता पर पर कुछ करने के लिए और जोश से आगे बढ़ेंगे ऐसा मैं रिश्वास करती हूं और अब मैं आवंतित कर रही हूं इस कारेकरम की संयोजी का में मैंडम सर्यो एक सेकंड जोटी सी बात और आप से सांची कर लो क्योंकि नाम मुझे ध्यान आगया डॉक्टर नामवर सिंग कहा उनकी एक छोटी सी पुस्तक थी दूसरी परंपरा की खोज और आज आपकी बातें सुनते सुनते मुझे उसका ध्यान आगया कि हजारी प्रस प्रस्तूती करें वो कहीं ने कहीं अटकती है और विशेश रूप से उस तरह के लोग जो विचार जिनको इतने बड़े-बड़े प्लैटफॉर्म मिलें है वो इस तरह से विचार करें तो थोड़े सा लगता तो है लेकिन मुझे लगा कि यह टिपनी मैं जुरूर संझी आपके साथ दूसरी परंपरा कोई नहीं है वही प्रश्न उत्तर पूरुपक्ष उत्तर पक्ष का ही पूरत होता है विचार का आगरह ओता है और कहीं न कहीं उसमें जैसे ताप होते हैं वैसे ही सुख भी होते हैं, तो उनको ध्यान में रख करके ही खालोचना हो रही है, तो मैं क्या कहूं, इसे अधिक मैं अधिक टिपणी नहीं करना चाहता, फिर आप से चर्चा करेंगे, क्योंकि वो पूरा प्रयास ये खास तरह के दृष्ट को स्थाप करने के लिए है, न कि वशास्त्रे चर्चा है, ये बड़ी कधिन स्थिती है, उसी को हम वा बालोचना मान ले रहे हैं, वहां उचना तो नहीं है, ठीक है, मैं सर्यू आप धन्यवाद करें, मेरे खाल डॉक्रेट देश बंदु जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो हिंदी भाषा एवन सहित्य की दशा दिशा एवन स्तर पर, आज सर आपने अपने भुमुले विचार हम सभी के साथ सांझा किये, इसके लिए हम आपका हिर्दय से आभार व्यक्त करते हैं, आज बहुत सारे शेत्र हैं, जहां हिंदी का प्रियोग धरले से होता है, और भार वर्ष की आधे से अधिक जनसंख्या इसको बोलती है, समझती है, आज संचार माध्यमों से भी हिंदी हम सभी से जुड़ी हुई है, चाहे सिनेमा हो, चाहे मीडिया हो, सभी इसका प्रियोग करते हैं, यद भी इसकी अपनी कुछ कठनाईयां भी हैं, प्रंतु हम सभी चा की अपनी अपनी परंपराई हैं, जिसके माध्यम से लगभग 40-50 तरह की हिंदी इनके माध्यम से परवाहित होती चली आ रहे हैं, हिंदी लचिली भाशा है, जो सभी को अपने अंदर समाहित करती हैं, कई दोर देखने के बाद भी यह नहीं बदली, उत्रोतर सभी का प्र हमें पूर्ण आशा है कि भविशे में आप जैसे उच्च कोटी के सहर्दय विद्वान विक्तित्व से जुड़कर सभी शिक्षकन, विद्यार्थी एवं समाज के सभी वर्ग के लोग को इससे प्रेर ना पासकेंगे, सर आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। महत्वपूर्ण विचार का अरंभ है और मैं आपके प्रति कृतग्यता ग्यापित करता हूं और मेरी शोकामना है कि इस यात्रापत में और भी उपलभियां हो और एक नई दिशाप्राप्त हूं धन्यवाद। मीटिंग छोड़ सकते हैं और आप लोग अपना फॉर्म जो है वो भर लीजेगा जिन्नोंने नहीं बढ़ा है। उसके बाद फिर मीटिंग क्लोज करते हैं डॉक्टर देश्मंदुजी इच्छाट नमस्कार। नमस्कार बहुत आनंद आया। जी जी आपके प्रश्णों से तो हमेशा आता ही आता है। और इसलिए यात्र सकते हुए में आपको सुन रहा हूं। यात्रा में जितने प्रश्ण समेठ के ले जाएंगे उतना ही ठीक है। बाकि तो उतनी देर तक जीवित रहेंगे। जाकि अगले विद्याले में आपके सारे प्रश्णी छोड़ दूँगा। लेकिन अच्छा हुए सार आपको जुड़ गे साथ में आपसे मैंने बात तो करनी थी। कि अगले सब्ता मैं सोच रहा था कि एक ये जो हिंदू और सनातन धर्म के कॉंस्टिट्वेंट्स के उपर बात करनी का। तो वो फिर आप अभी यात्रा कर लीजिए फिर किसी वक्त आज कल मैं बात कर लूँगा मैं आपसे तो कल आपसे मिलूँगा फिर परिश्चर कर लेंगे। जुड़े हुए सभी प्रति भागियों के प्रति आभार हिंदी भी भाग किये उर से और अब आप मीटिंग छोड़ सकते हैं सभी लोग और किसी ने अगर पॉम नहीं भरा तो प्लीज पॉम भर दीजेगा